नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है महेश और स्वागत है आप सबका एक बार फिर से अपने ही चैनल Mahi The Techie पर। तो स्मार्ट वॉच इस सेगमेंट में काफ़ी सारे नए नए ब्रांड्स आते जा रहे हैं और इसी के साथ जाविया ने भी स्मार्ट वॉच इस सेगमेंट में अपनी एंट्री कर ली है Zavia laser 501 मॉडल के साथ में। तो ये Bluetooth Calling के साथ स्मार्ट वॉच आ रही है, तो इस वीडियो में पूरी वही अपने स्टाइल में ठोक बजा के इसकी टेस्टिंग कर ली है। हर चीज़ को टेस्ट करके देख लिया भाई ये वॉच आपके लिए लेनी सही रहेगी या नहीं रहेगी, या रहेगी ये वैल्यू फॉर मनी या नहीं आपके लिए। तो चैनल पर नया है दोस्तों तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। So let's start with the video. तो सबसे पहले बॉक्स देख लेते हैं दोस्तों, थोड़ा स्टाइल में फेंका था, टेढ़ा आ गया। <laughs> तो लेज़र 501 मॉडल है, आप देख सकते हैं बॉक्स के पीछे बाकी मैन्युफैक्चरिंग रिलेटेड डिटेल्स हैं और क्यूआर कोड है एप्लीकेशन को स्कैन करने के लिए। की Features हाईलाइट कर दिए गए हैं, ओवर 200 Watch Faces, health monitor, 8 sports mode. अब जरा बॉक्स को खोल के देखते हैं तो ब्लैक कलर की पैकेजिंग में जरा ये बॉक्स आता है हमारे पास में। लेज़र 501 मॉडल है और ये अंदर खूबसूरत सी स्मार्ट वॉच। और अगर आप जैसे इसको ओपन करके देखते हैं और देखते हैं कि बॉक्स में और हमें क्या-क्या देखने को मिल जाता है, तो देखिए ग्रे कलर का स्ट्रैप मिला है और साथ में रेड कलर का स्ट्रैप भी एडिशनल हमें देखने को मिल जाता है। इसके अंदर मैग्नेटिक पोगो पिन की चार्जिंग केबल है, लेंथ थोड़ी छोटी है केबल की, और ये जाविया की जो है वेलकम कार्ड है कि थैंक यू ऑर्डर करने के लिए। उसके बाद अगर हम देखते हैं बाकी कंटेंट जो मिलता है इसके अंदर, जो बॉन्ड टू परफॉर्म इनका लोग है, वारंटी कार्ड आपको दिया गया है, इस पर सारी डिटेल्स आप लिख दें, और साथ के साथ यूज़र मैनुअल है जो कि काफ़ी डिटेल में है, हर फीचर को अच्छे से इसमें एक्सप्लेन करके बता दिया गया है, तो आपको कोई भी दिक्कत हो आप यहाँ से देख के वॉच को चला सकते हैं। उसके बाद अगर बात करें, देखिए रेड कलर का स्ट्रैप भी काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है, तो आज हम इसी के अंदर वीडियो बनाते हैं पूरी की पूरी। अब ज़रा वॉच का ज़रा स्टिकर उतार के देखते हैं तो ये खूबसूरत सी स्मार्ट वॉच हमारे सामने है। 1.69 इंचेस का H D I P S display, नीचे की तरफ थोड़े से बीजल ज़्यादा हमें देखने को मिल जाते हैं, लगभग आधा पौना सेंटीमीटर के। और ब्लैक जो है इसकी पॉलीकार्बोनेट की है, केसिंग जो है इसकी मेटल की है, आप स्पीकर की प्लेसिंग भी यहाँ पे देख सकते हैं। स्ट्रैप जो है ट्वेंटी एम एम का सॉफ्ट सिलिकॉन का स्ट्रैप देखने को मिल जाता है। स्क्रीन प्रोटेक्शन यहाँ पे स्पेसिफाई नहीं है, तो ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी और जो डिज़ाइन है काफ़ी अच्छा है स्मार्ट वॉच का। मेटल बॉडी होने की वजह से वेट इसका थोड़ा सा ज़्यादा देखने को मिलता है, 49 ग्राम्स। पहनने में भी काफ़ी अच्छी लग रही है वॉच, और डायल इसका कोई बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है, तो अगर आपकी छोटी रिस्ट है तो उस पर भी ये वॉच ठीक ठाक लगने वाली है और बड़ी रिस्ट पे भी ये सूट करेगी। और पहनने में भी काफ़ी प्रीमियम आती है, खास करके इस रेड स्ट्रैप के साथ तो काफ़ी अच्छी लुक आ रही है। डायल पूरा जेट ब्लैक कलर का लगता है इसका। Raise to wakeup के रिस्पॉन्स की बात करें तो वो भी ठीक है, लगभग एक सेकंड में जो वॉच का डिस्प्ले ऑन हो जाता है।
तो इसमें Pairing के लिए आपको डी ए फिट एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है, डाफिट भी बोलते हैं उसको। तो ब्लूटूथ वगैरह ऑन करके जब आप डिवाइसेस में जाएंगे तो ऐड डिवाइस करिए, आपको जो वॉच है सबसे ऊपर दिख जाएगी लेज़र 501 और ये कनेक्ट हो जाती है। उसके बाद आपको जो है ये भी जो रिक्वेस्ट है इसको ओके करना है, इसी से आपकी कॉलिंग एक्टिवेट होगी। नोटिफिकेशंस में जाएंगे तो आप सारे के सारे जो भी आपको ऐप के नोटिफिकेशन चाहिए उनको सेट कर सकते हैं। और इसमें जो अदर्स का ऑप्शन है, जब आप उसको एक्टिवेट कर देंगे तो आपको सारे ऐप्स के नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएंगे। बाकी शटर का ऑप्शन, फेवरेट कॉन्टैक्ट्स आप जरूर ऐड कर लीजिएगा इसके अंदर। उनको ऐड करने के बाद जो है आप उनको डायरेक्ट वॉच से ही डायल कर पाएंगे। तो यहाँ कुछ फेवरेट कॉन्टैक्ट्स को ऐड करने की फैसिलिटी दी गई है, जो कि काफ़ी काम का फीचर है क्विक एक्सेस के लिए। उसके बाद अगर हम बात करते हैं अदर्स के अंदर जाके, तो आप बाकी जो टाइम फॉर्मेट होता है, यूनिट सिस्टम है और अनयूजुअल हार्ट रेट डिटेक्शन है, स्क्रीन आउट टाइम है, वो सारे का सारा जो है आप इसमें एक्टिवेट कर सकते हैं। वेदर अपडेट से आपको टेम्परेचर कैसा चाहिए, हार्ट रेट वार्निंग आप सेट कर सकते हैं लिमिट करके। तो ये काफ़ी सारे काम के फीचर इसमें देखने को मिल जाते हैं। अब मेन्यू एंड Features की बात करें, ऊपर नीचे स्वाइप करते हैं आप ब्राइटनेस एडजस्ट कर सकते हैं, मेन्यू का लेआउट चेंज कर सकते हैं, सेटिंग्स है, ऊपर स्वाइप करेंगे तो आप नोटिफिकेशंस को देख सकते हैं। साइड में स्वाइप करते हैं आपको कॉलिंग की डिटेल्स आ जाएंगी, फेवरेट कॉन्टैक्ट्स, कॉल डायल करनी हो किसी को देख सकते हैं, म्यूजिक कंट्रोलर आ जाता है, स्टेप काउंटर है, sleep monitor, heart rate monitor, BP monitor, SPO2 monitor और वेदर अपडेट्स देखने को मिल जाते हैं। वेदर अपडेट इसमें 7 दिन का यहाँ पे हमें देखने को मिलता है। उसके बाद जब आप बैक करते हैं, दूसरी साइड आते हैं तो आपको पूरा हनी कॉम मेन्यू देखने को मिला था, जो मुझे इतना पसंद नहीं आता, हम इसको चेंज करके फटाफट से लिस्ट में कर लेते हैं। जी हाँ, तो ये 9 प्लेस ग्रिड हो गया। तो यहाँ पे भी आपको सारे फीचर देखने को मिलेंगे, स्पोर्ट्स मोड हो गए, अलार्म हो गया, वो सारा कुछ यहाँ पे, फ्लैश लाइट वगैरह सब कुछ अवेलेबल है। फिर उसके बाद जब आप सेटिंग्स में जाएंगे तो सेटिंग्स में देखिए आपको Q R code, dial switch, theatre mode है, डिस्टर्ब, शेक ऑन मतलब resist to wakeup, call reset हो गया, फ़ोन ऑन, ब्राइटनेस। और ब्राइटनेस की अगर बात करते हैं इसमें तो 4-5 लेवल तक आप वो भी एडजस्ट कर सकते हैं। बाकी कॉलिंग वॉचेस की तरह ये भी IP67 है, मतलब 1 मीटर गहरे पानी में लेके जा सकते हैं। हैवी रेन्स एंड स्प्लैशेस से आपको इसको बचा के रखना पड़ेगा। साथ साथ ये डस्ट एंड सैंड प्रूफ भी है। Outdoor visibility में इसने डिसेंट काम किया है। देखिए डायरेक्ट सनलाइट का तो वीडियो बना नहीं पाया क्योंकि क्लाउडी मौसम था, लेकिन वहाँ पे भी कोई दिक्कत नहीं हो रही थी देखने में। जब भी बाहर मैं इसको लेके गया हूँ आराम से डिस्प्ले जो है इसका काफ़ी क्लियर नज़र आ रहा था। ये देख सकते हैं बिल्कुल ऊपर की तरफ करके, तो आपको इसमें कोई दिक्कत नहीं होने वाली बाहर देखने में। तो दोस्तों सरफेस का हार्ट रेट मॉनिटर चेक करते हैं, वॉच नहीं करती है। बाकी असली accuracy तो जब Wrist पे बांधेंगे हम तब पता चलेगा, लेकिन वैसे इसके सेंसर ने काफ़ी अच्छा काम किया है। हार्ट रेट की accuracy की बात करें दोस्तों तो देखिए इसमें जो है एक बार रीडिंग करके जो स्टॉप हो जाता है, कंटिन्यूस नहीं आता। तो यहाँ पे रीडिंग मैच हो गई थी 81 81। अब दूसरी बार टेस्ट करते हैं तो देखिए इस टाइम 95 94 और ऑक्सीमीटर हुई है। तो हार्ट रेट की accuracy यहाँ पे काफ़ी अच्छी निकल के आती है, कंटिन्यूस नहीं नापता, एक बार में स्टॉप हो जाता है। SPO2 की बात करते हैं तो मैं हर बार यही कहता हूँ कि SPO2 की रीडिंग्स के लिए स्मार्ट वॉचेस पे रिलाई ना करें। तो देखिए 96 आई ऑक्सीमीटर में 99, एक बार दोबारा अगर हम टेस्ट करके देखते हैं तो ऑक्सीमीटर में 99 और यहाँ पे इस बार स्मार्ट वॉच ने मैच करा दिया है बिल्कुल नंबर्स।
बाकी कुछ इस तरीके से आपको मोबाइल ऐप के अंदर हेल्थ का डेटा देखने को मिले थे, कंटिन्यूस का अलग मिलेगा, नॉर्मल हार्ट रेट का और SPO2 का। हेलो,
हेलो।
हाँ जी, अब हम इसकी कनेक्टिविटी रेंज टेस्ट करते हैं। तो बाहर आ गए हैं हम, तकरीबन 10 फुट दूर आ गए। आवाज़ आ रही है?
हाँ, आ रही है।
हाँ, आपकी आवाज़ भी क्लियर आ रही है मुझे। अब थोड़ा चलते हैं हम, डायरेक्ट 20 फुट पे चलते हैं और देखते हैं क्या कमाल करती है वो। आवाज़ आ रही है?
हाँ, आ रही है।
हाँ, मुझे भी काफ़ी क्लियर आ रही है। तो स्पीकर भी ठीक है इसका भी, हम आउटडोर में है और ठीक ठाक काम कर रहा है ये। आपको आवाज़ क्लियर आ रही है ना मेरी?
हाँ, बिल्कुल क्लियर है।
हाँ, मुझे भी क्लियर आ रही है। अब थोड़ा सा हम और आगे लेके चलते हैं, 25 फुट के आसपास। अब आ रही है आवाज़? कट गई। नोटिफिकेशन लेंथ की बात करें दोस्तों तो 8-9 लाइन का मैसेज आप इसमें पढ़ सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छा। जनरली कॉलिंग वॉचेज में 3-4 लाइन के हमें पढ़ने में मिलते हैं, तो यहाँ पे भी काफ़ी अच्छा काम किया। आप थोड़े बड़े नोटिफिकेशन देख सकते हैं। Music player भी हमने टेस्ट किया, देखिए आवाज़ काफ़ी तेज़ है इसके लाउड स्पीकर की, मज़ा आ जाता है सुन के। वॉल्यूम अप डाउन का ऑप्शन मुझे देखने को नहीं मिला, लेकिन बाकी कोई लैग नहीं है, जैसे आप बटन दबा रहे हैं फंक्शंस काम कर रहे हैं। स्पोर्ट्स मोड की बात करें दोस्तों तो इसमें स्टैंडर्ड 8 स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल जाते हैं, जो आपके डे टू डे और रेगुलर यूज़ में काम आते हैं। इसके अलावा इसमें बिल्ट इन जीपीएस और कनेक्टेड जीपीएस हमको नहीं देखने को मिलता है। इसके अंदर जो है इन ऐप जीपीएस और वर्कआउट जो है स्टार्ट होता है तो कुछ इस तरीके से चलता है। आपको heart rate, calories burn, step counter, distance देखने को मिल जाता है। हार्ट रेट का लाइव ग्राफ भी देखने को मिल जाता है आपको यहाँ पे। साथ ही साथ जैसे बीच में कोई कॉल आ जाती है, कोई काम पड़ जाता है तो आप वर्कआउट को पॉज भी कर सकते हैं। स्टेप काउंटर की accuracy की बात करें दोस्तों तो जब मैं 200 स्टेप चला तो 194 कैप्चर हुए। फिर उसके बाद मैंने वर्कआउट को बंद करके दोबारा से 200 स्टेप चला तो 203 कैप्चर हुए। फिर 400 चला तो 396 और फाइनल 500 होने पे 494 स्टेप्स कैप्चर हुए। तो स्टेप काउंटर की accuracy यहाँ पे काफ़ी अच्छी निकल के आती है। तो इसमें आउटडोर रनिंग में आपको इन ऐप जीपीएस का सपोर्ट देखने को मिलता है। राइट साइड में देखिए वर्कआउट का डेटा कुछ इस तरीके से दिखता है। सारी नेसेसरी डिटेल्स जो है सारी की सारी आपको एप्लीकेशन में देखने को मिल जाती है। स्लीप ट्रैकर की accuracy एक दिन की जो टेस्ट की वो खास देखने को नहीं मिली। सोने का टाइम तो एक्यूरेटली कैप्चर किया, लेकिन उठने के टाइम में गड़बड़ हो गया, काफ़ी जल्दी इसने मुझे सो के उठा दिया है। तो इसको हम आगे और भी टेस्ट करेंगे और बताएंगे। बाकी इसमें काफ़ी डिटेल्स देखने को मिल जाती है कि भैया आपको स्लीप इंप्रूवमेंट के लिए क्या करना चाहिए, आप किस कैटेगरी में फॉल करते हैं एक्सेट्रा।
Watch Faces की बात करें तो वॉच के अंदर अभी बिल्ट इन चार वॉच फेस आपको देखने को मिल जाते हैं, जो कि लगाने में काफ़ी अच्छे लगते हैं। और इसमें कोई एडिटेबल या एनिमेटेड वॉच फेस का सपोर्ट नहीं है। और जब एप्लीकेशन को अगर हम खोलते हैं तो उसके अंदर अभी 120 के करीब वॉच फेस अवेलेबल है। बाकी अपडेट के बाद इसमें 200 प्लस हो जाएंगे वो, तो ये भी काफ़ी अच्छे हैं। मतलब आपको हर वैरायटी मिल जाएगी, आपको एनालॉग चाहिए, डिजिटल चाहिए, कोई बच्चों वाला चाहिए, फेस्टिवल वाला चाहिए, सारी थीम्स इसमें यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती हैं। कस्टम वॉच फेस का सपोर्ट भी इसमें देखने को मिल जाता है, जो कि लगाने में काफ़ी अच्छा लगता है। उसके अलावा जब वॉच की बैटरी लो होती है तो आप वॉच फेस चेंज नहीं कर सकते हैं। Battery Backup की बात करते हैं तो देखिए कॉलिंग वाली वॉचेज में प्योरली कॉलिंग पे डिपेंड करता है, तो आपकी दो दिन चल जाएगी। आप twenty four by seven heart rate monitor या कॉलिंग यूज़ करते हैं रेगुलर बेसिस पे तो, और अगर आप ये चीज़ें रेगुलर यूज़ नहीं करते तो आपका Battery Backup चार से पाँच दिन चल जाएगा कि आप एक आध ही कॉल करें या twenty four by seven heart rate monitor को बिल्कुल बंद कर दें तो। बाकी इसमें काफ़ी सारी डिटेल्स आप वॉच के अंदर देख सकते हैं, जैसे एक्टिविटी की डिटेल्स आप लास्ट सेवन डेटा की देख सकते हैं। उसके अलावा स्लीप का डेटा आप लास्ट सात दिनों का देख सकते हैं। फिर हार्ट रेट की आप लास्ट रीडिंग्स चेक कर सकते हैं, मैक्सिमम मिनिमम भी यहीं बता देता है, बीपी की रीडिंग्स बता देता है, SPO2 की भी लास्ट सेवन रीडिंग्स आप यहाँ देख सकते हैं और वेदर भी सात दिन का अपडेट आप देख सकते हैं। सबसे पहले कुछ अच्छी चीज़ों के बारे में बात करते हैं दोस्तों, तो इसके अंदर जो फ्री स्ट्रैप मिल रहा है मुझे तो वो काफ़ी अच्छा लगा, वरना हमें ढाई तीन सौ रुपये कम से कम खर्चने पड़ते हैं अच्छे स्ट्रैप पे जाने के लिए, उससे ज़्यादा ही खर्चने पड़ते हैं इनफैक्ट। तो डायरेक्ट ब्रांड से आया एक रेड कलर का और एक ग्रे कलर का स्ट्रैप था और काफ़ी कंफर्टेबल स्ट्रैप है। उसकी लुक्स, बिल्ड क्वालिटी और डिज़ाइन तीनों ही काफ़ी अच्छे हैं, मतलब आप पहन के चलते हैं तो लगता है कि कोई आपने प्रीमियम चीज़ डाली हुई है। और उसके बाद बात करते हैं इसकी accuracy की, तो स्टेप काउंटर की accuracy, हार्ट रेट मॉनिटर की accuracy काफ़ी अच्छी निकल के आई। उसके अलावा SPO2 की accuracy भी एक बार मैच हुई थी, एक बार नहीं हुई थी। वैसे मैं आपको कहता हूँ SPO2 की accuracy के लिए स्मार्ट वॉचेस पर रिलाई मत कीजिए, उसका जो एल्गोरिथम है थोड़ा सा अलग तरीके से काम करता है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं इसकी Watch Faces की, तो 100 प्लस Watch Faces अभी ऐप के अंदर थे, बाकी वो अपडेट के बाद 200 हो जाएंगे, अभी 120 के करीब देखे थे स्पेसिफिकली बताऊं तो, तो वो भी लगाकर काफ़ी अच्छे लग रहे थे। फिर हम बात करते हैं इसका जो एप्लीकेशन है, डी ए फिट एप्लीकेशन है, काफ़ी सारी स्मार्ट वॉचेज में हम ऑलरेडी उस ऐप को देख चुके हैं, तो डिसेंट काम करते हैं, उसमें कोई बहुत ज़्यादा एक्सप्लोर करने को नहीं है, लेकिन जैसे डिटेल में स्लीप का एनालिसिस हो गया, वर्कआउट आप पुराने से पुराना हिस्ट्री देख सकते हैं, तो वो सारी चीज़ें मुझे उस एप्लीकेशन में अच्छी लगती है। प्लस सेवन डेज की हिस्ट्री आप वॉच के अंदर ही देख सकते हैं। उसके अलावा इसकी जो मेन चीज़ है कॉलिंग एक्सपीरियंस, तो कॉलिंग एक्सपीरियंस भी काफ़ी अच्छा रहा, रेंज काफ़ी अच्छी देखने को मिली, अठारह से बीस फुट तक सिग्नल नहीं टूट रहे थे इसके, और जो आवाज़ भी थी काफ़ी क्लियर आ रही थी, लाउड स्पीकर इसका तेज है, मैंने आपको Music player की टेस्टिंग में भी वो सुनवा दिया था, तो कॉलिंग एक्सपीरियंस भी हमें अच्छे देखने को मिलता है। तो कुछ बातें जो इसमें और इंप्रूव हो सकती है, जैसे स्लीप ट्रैकर का जो मैंने टेस्ट किया था, अभी एक ही दिन पहन के सोया हूँ तो उसमें अच्छी accuracy नहीं निकल के, उठने का टाइम उसने जल्दी बता दिया, तो आगे उसकी और टेस्टिंग करेंगे और देखेंगे कि क्या रिजल्ट रहता है उसका। उसके साथ इसका जो यूआई है, दो तीन जगह मैंने लैग नोटिस किया, जैसे कि स्पोर्ट्स मोड ऑपरेट करते टाइम या नोटिफिकेशन पढ़ते टाइम वो तेज़ भाग रहा था, तो वहाँ पे थोड़ा सा काम अच्छा हो सकता है। उसके अलावा जो इसका Battery Backup है वो I think और इंक्रीज हो सकता है, क्योंकि अभी मैंने इसको ज़्यादा यूज़ नहीं किया है, एक दिन इसको अभी अच्छे से यूज़ किया है तो एक दिन में इसकी बैटरी काफ़ी ज़्यादा ड्रेन हो गई थी, तो दो दिन से ज़्यादा Battery Backup आप इसमें एक्सपेक्ट ना करें with calling and twenty four by seven heart rate monitor. उन चीज़ों के अलावा मुझे इसमें और कोई दिक्कत अभी तक नहीं लगी है।
प्राइस की बात करें तो थ्री फाइव डबल नाइन इसका लॉन्च प्राइस है। अभी ये जाविया की वेबसाइट पे अवेलेबल है, लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही अभी अमेजोन पर भी अवेलेबल होने वाली है। तो अगर थ्री फाइव डबल नाइन की बात करें तो यार थ्री फाइव डबल नाइन में इस वॉच को लेने में कोई भी दिक्कत नहीं है, क्योंकि कॉलिंग वाली वॉचेज में हमारी मेन प्रेफरेंस कॉलिंग ही होती है और वो एक्सपीरियंस यहाँ पे हमें काफ़ी अच्छा देखने को मिल गया है। बाकी आपका कोई भी क्वेश्चन या कमेंट है स्मार्ट वॉच से रिलेटेड तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। मिलेंगे अगले वीडियो में नया रिव्यू नया कंपेरिजन लेके, तब तक के लिए बने रहिए मेरे चैनल पर। Bye bye.